आज की वीडियो में हम लोग क्लास अलेवंथ का ज्योग्राफी का आंसर की देखने वाले, यानी सारे क्वेश्चन का उत्तर। आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिएगा कि आपका मार्क्स कितना आया। पहला क्वेश्चन क्या आपका, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी इरेटोस्थनीज। आगे देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, पृथ्वी की सतह का कितना प्रतिशत भाग सागर से ढका है? तो इकहत्तर प्रतिशत। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा नंबर, और क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या आपका, भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल क्या है? तो यहाँ पर देखिए इसका जो उत्तर है वो आपका नंबर दूसरा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन फोर नंबर क्या आपका, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत भारत में युवा वलित पर्वत श्रृंखला है? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी इनमें से सभी। आगे बढ़ते हैं next question, question number five. Question number five क्या आपका, निम्नलिखित में से अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी गुरु शिखर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका सिक्स नंबर, बंगाल की खाड़ी में कौन सा द्वीप समूह स्थित है? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी अंडमान और निकोबार। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, निम्नलिखित में कौन सी नदी अमरकंटक से निकलती है? इसका सही उत्तर होगा नर्मदा नदी। आगे बढ़ते हैं next question, question number eight क्या आपका, यहाँ पर देखिए निम्नलिखित में से कौन सी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? इसका उत्तर होगा कोसी नदी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, मृदा का सर्वाधिक व्यापक और सर्वाधिक उपजाऊ प्रकार कौन सा है? इसका उत्तर होगा जलोढ़ मृदा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आगे देखिए निम्नलिखित में से कौन सा देश क्षेत्रफल में भारत से बड़ा है? इसका उत्तर होगा चीन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं next question eleven number, eleven number question क्या आपका, पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत, इसको बोलते हैं भूपर्पटी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, भारतीय महामरुस्थल को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो इसका उत्तर होगा थार मरुस्थल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, पृथ्वी, पृथ्वी पर जीवन निम्नलिखित में से लगभग कितने वर्ष पहले हुआ? इसका सही उत्तर होगा ये आपका ऑप्शन नंबर ये आपका दूसरा, ठीक है, 3.8 बिलियन वर्ष पहले। देखिए 3.5 बिलियन एग्जैक्ट ये आंसर है, इस समय जीवन उत्पन्न हुआ था, और 4.5 बिलियन में क्या हुआ था, पृथ्वी का निर्माण हुआ था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 14 नंबर क्या आपका, किस ग्रह को लाल ग्रह भी कहा जाता है? इसका सही उत्तर होगा मंगल ग्रह को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, ज्वारीय परिकल्पना किस विद्वान ने प्रस्तुत किया? इसका सही उत्तर होगा जेम्स और जेफरीज ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है? तो आपका उत्तर होगा चंद्रमा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका 17 नंबर, भूकंप के परिणाम को कैसे मापा जाता है? इसका सही उत्तर होगा सिस्मोग्राफ में, ठीक है, सिस्मोग्राफ से। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, पृथ्वी की आंतरिक परत यानी क्रोड का निर्माण किससे हुआ है? इसका सही उत्तर होगा सिलिकॉन और लोहा से, सॉरी मतलब निकेल व लोहा के मिश्रण से। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन 19 नंबर क्या आपका, अल्फ्रेड वैगनर ने महाद्वीपीय प्रवाह का सिद्धांत कब प्रस्तुत किया? इसका उत्तर होगा 1912 में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, विशाल सागरीय भाग को वेगनर द्वारा क्या नाम दिया गया था? इसका उत्तर होगा पैंथालास, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका हिमालय पर्वत संबंधित है, किससे है? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर वन, ठीक है, यानी टेथिस सागर से। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी प्रतिशत है? तो ये आपका ऑप्शन नंबर तीसरा यानी बीस पॉइंट नाइन फाइव प्रतिशत। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत क्या है? तो इसको बोलते हैं बाह्यमंडल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका पुरानी जलोढ़ मृदा को क्या कहा जाता है? तो बांगर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है? इसका सही उत्तर होगा कावेरी नदी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका गंगा नदी का उद्गम स्थल है कौन सा है? तो इसका उत्तर होगा गंगोत्री हिमनद। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका उत्तर होगा उड़ीसा में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका प्रायद्वीपीय पठार की ऊंचाई क्या है? तो 600 से 900 मीटर ऊंचाई है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका विश्व की सर्वोच्च चोटी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो माउंट एवरेस्ट है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका जैव विविधता कहाँ समृद्ध है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य किस उद्देश्य के लिए बनाए गए हैं? तो संरक्षण के लिए बनाए गए हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कितनी ऊंचाई पर ऑक्सीजन की मात्रा नग्न हो जाती है यानी ना के बराबर? इसका उत्तर होगा 120 किलोमीटर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अवसादीय चट्टान है? तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा यानी बेसाल्ट। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कौन सी भूकंपीय तरंगे तरल पदार्थ से होकर नहीं गुजरती है? तो इसका सही उत्तर होगा प्राथमिक तरंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? इसका उत्तर होगा बृहस्पति ग्रह। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन छत्तीस नंबर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका गर्मियों में उत्तरी मैदान में बहने वाली हवा को क्या कहा जाता है? लू कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका शाम का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? शुक्र ग्रह को कहा जाता है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के अधिकांश भाग में निम्नलिखित में से किन महीनों में वर्षा होती है? तो जून से सितंबर महीनों में, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका निम्नलिखित प्रकार के बादलों में से आकाश में सबसे ऊंचा बादल कौन सा है? इसका उत्तर होगा पाछाब। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका सर्वाधिक तापमान अंकित किस टाइम होता है? तो ये आपका दोपहर में होता है यानी अपराह्न दो बजे। ये थे आपके चालीस क्वेश्चन। I hope कि आप लोग अच्छा मार्क्स गेन किए होंगे। तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिएगा, जो भी नए व्यूवर है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा आने वाले इसी तरह न्यू अपडेट के लिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।